हाई फ्रेंड्स कैसे है आप सब अफ्रेंड्स वह बहुत बॉना लगता है जब कोई का अपना या कोई आपका इसका आपका पार्ट्नर आपको ब्लोग कर देता है। आप परिसान हो जाते हो, आप पस यही सोचने भी लग जाते हो, कि आप क्या करें, कैसे करें, कि वो आपको अनब्लॉक करते हो, इसके लिए आप फर्स करते हो, आप क्या करते हो, आप दूसरे दूसरे नंबर सोने कॉल करते हो, आप उन्पे फ्रैंक्स के नंबर सोने कॉल कर परता है और इससे आप बहुत और भी परिसान हो जाते हो आप दुखी रहने लगते हो आप मेंसा के लिए उदास हो जाते हो आपको यह सब नहीं करना है आप यह समझे कि उसने आपको ब्लॉक क्यों किया तो देखें फ्रेंश मैं आपको बतारे इस बात को ध्यांजे समझे जब कोई इंसान किसी को भलॉक करता है तो यह समझे कि वह एशे ही अफंने कब्लॉक करतेता है उसका सीधा समझ्मलब होता है कि वह आपसे आपको कांटेक्ट और जायता आपको को देखना नहींचाहाता। यहां तक कि वो आपसे लड़ना भी नहीं चाहता, आपसे बहस नहीं करना चाहता, वो आपसे इरिटेट हो चुका, वो आपसे किसी तरह का कॉंटेक्ट नहीं रखना चाहता, एक वज़े तो यह हो सकती है कि किसी इंसान को ब्लॉक करने की, दूसरी वज़े यह हो सकती है कि ह आपको सकते है आपका पार्टन आपको परिशान करना चाहएता हूँ उसको पता है कि उसके ब्लॉक करने से आपको फर्क पड़ता दो कारण हो सकते हैं किसी के आपको ब्लॉक करने के तो दोना ङी सिचोइशन में आपको एक बात तो समझनी होगी कि ऐस बार इस बार आपको अपने उपर सेल्फ कंट्रॉल अगर अपके अंदर नहीं आए तो कभी भी आपका पार्टनर आपको अनब्लॉक नहीं करेंका और लग देया तो फिर थोड़ी जिन बाद आपको ब्लॉक करेगा उसकी आदत पर जा है तो आपसे माफी मजवाने की आपसे विंती करवाने की, तो आप यह साहते हो कि आपका पार्टर क्पा इस रहा है, आपको ब्लॉक क्पा इन करेख तो आपको ठोड़ा वेट कर दा होगाlla इस बार सब्र से काम लेना होगा, मेचम में डिना होगा, आपको स्फ अपैसम करन्क वडाएगा, आपको बुस बॉख बंइंगा से बात करने का, इस सारी वजह पूछने का, इस ने क्यों ब्लोग किया, आप बहुत कुछ ऐसा होगा, लेकि इस पार आपको अपने उपर कंट्रॉल लगना होगा, ये बात तो पता है कि आपका बहुत मन करेगा उससे बात करने का, आपको लगेगा कि आप उससे सौरी बोल दें कि आप लोग की बाद स्टार्ट हो जाए, पर नहीं, इस पार नहीं इस बार आपको थोड़ा सा में चोटी से काम लेना है, आपको सेल्फ कंट्रोल लखना है, आपको उससे बात नहीं करनी है, इस बार आपको पहले करनी है, इस बार वो करेगा, आपको एंब्लॉक भी करेगा, और आपसे सौरी भी बोलेगा, तो फ्रेंड से पहली बात तो आपको सेच्व खोटी हो जा चोटी हो जा आपको सेफ बिस प्री फार खाय्ट आपकी ख्युक्छ आपकी कुछ वी बिर्षी नहीं करेंगा इस बार वो सारी चीजे नहीं करनी है, आपको क्या करना है, आपको सालेंट रहना है, आपको सालेंट मोट पे चले जाना है इस बार, आपको यह दिखाना है कि आपको कोई फर्फ नहीं पड़ता उसके ब्लॉक कर देने पर, और आपको उसको और अपने आपको दोनों को समय कुछछ चीज़े ही समय के स साथ भी ठीक हो जाती ऐसा थीज़े तो आपका भी डेशंशिप थीक हो जाती हैं। कि एक बात अगर कि ऐसा नहीं कि एक किसी ने आपको ब्लॉक कर दिया, तो आपकी दुनिया ही खत्म हो गई. आपकी दुनिया ही रुख गई, आपकी दुनिया में और भी लोग yell, जो आपसे बहुत प्यार करते हैं, आप की फैमिली, आपके फ्रेंस, आपके माता-पिता, भा बहुत ऐसे लोग हैं जो आप से बहुत प्यार करते हैं, आप उनके साथ रहें, उनके साथ टाम स्पेंड करें, आपको अच्छा लगेगा, आप आपकी दुखी रहने से परिसान रहने से कुछ भी नहीं मिलेगा आपको, आप इस टाइम को अपने आपको बेटर करने में आप आप चाहिए जब धे उससास किया है अब भी उससे सामे इनके लोगेगा है यह तो आप उसमेह जाया है, ऑप नहीं जाहोगे, भी आप इसारी चीज़ों का वेट आपू आओको कर घुगे ऑप इस बार इसा कुछ भी नहीं करोगे तो एक टाइम लगे गगा वो और ब्लॉग करके आपकी सोचल मीडिया पर देखेगा सारी चीजे करेंगा आपकी लाइफ में चाला है और यह देखेगा कि आप अपनी लाइफ में खुश उसके बगाय भी खुसो, तो वो आएगा आपके पास, खुद से, खुद से आएगा, और रॉंक भी करेंगा, सौरी बोलेगा, लेकि सबसे जरूरी बात है, कि आपको इस काम में पेसन से काम लेना होगा, क्योंकि इस बार समय लगेगा, तो फ्रेंक्स, अगर मेरा वीडियो को अच्छा लगा हो, तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और मैं आपके लिए ऐसे ही लव एड्वाइस, लव टेफ्स, और मोटिवेशना वीडियो लाती रहूँगी, तो मिलते हैं अपनी नेक्स वीडियों में, तब तक के लिए बाए!